हेलो, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं महाकवि विद्यापति द्वारा रचित पदावली के कुछ छंद लेकर के प्रस्तुत हैं। एक एक छंद की व्याख्या आपके सम्मुख प्रस्तुत करूंगा। आप सभी कृपया गौर से सुने। विद्यापति को मैथिला का कोकिल कहा गया है। ये श्रृंगार रस के बहुत प्रमुख और प्रसिद्ध कवि माने गए हैं। मैथिल कोकिल के नाम से इनकी साहित्य में ख्याति प्राप्त है। तो उनके द्वारा रचित पदावली के कुछ छंद व्याख्या की दृष्टि से आपके सम्मुख प्रस्तुत है। पहला छंद लीजिए, क्या कह रहे हैं कवि। नंद नंदन कदम्बेरी तरु तरे, धीरे धीरे मुरली बोलाव, समय संकेत निकेतन बैसल, बेरी बेरी बोली पठाव, सामरी तोहरा लागी अनखुने, विकल मुरारी, जमुनाक तीर उपवन उद्वेगल, फिर फिर ततहि निहारी, गोरस बिके निके अबैते जायते, जनि जनि पूछ बन मारी, तोहे मतिमान सुमति मधुसूदन, बचन सुनहु कुछ मेरा, भनई विद्यापति सुन बर जौबती, बंदह नंद किशोरा। ये छंद जो है विद्यापति द्वारा रचित पदावली से लिया गया है। इसकी व्याख्या से पहले इसके कठिन शब्दों का अर्थ देख लें। नंदक नंदन यानी नंदपुत्र कृष्ण, तरे का अर्थ है नीचे, बैसल का अर्थ हुआ बैठे हुए, बोली पठाव बुलावा भेजते हैं, सामरी यानी श्यामा यानी नायिका, तोहरा का मतलब है तेरे, उद्बेगल का अर्थ है उद्विग्न होना, खिन्न या उदास, अनखुने का अर्थ है प्रति क्षण प्रतिपल, ततही यानी उस ओर, अबैते जायते आते जाते, जनी जनी यानी प्रत्येक नारी से, बनमारी वनमाली, वनमाली यानी कृष्ण। तो इस पद का प्रसंग इस प्रकार बनेगा कि प्रस्तुत अवतरण मैथिल कोकिल विद्यापति द्वारा रचित पदावली से लिया गया है। इसमें कवि ने उस घटना का वर्णन किया है जब श्री कृष्ण राधा की प्रतीक्षा में बैठे हुए थे और राधा के न पहुँचने पर व्याकुल हो रहे थे। श्री कृष्ण की इसी व्याकुलता को कोई दूती या सखी राधा से जाकर कहती है कि हे राधे, नंद के पुत्र श्री कृष्ण कदम वृक्ष के नीचे निश्चित स्थान पर मिलन की आस लिए बैठे हुए धीरे धीरे मधुर स्वर में मुरली बजा रहे हैं। वे अपनी मुरली से बार बार ऐसे स्वर निकाल रहे हैं या ऐसा लगता है कि वो अपनी मुरली से कोई संदेश दे रहे हैं जिससे नायिका राधा को एकांत में मिलने का संकेत मालूम हो जाए। यानी वो कृष्ण जो है अपनी मुरली जो बजा रहे हैं, उस मुरली से इस प्रकार के संकेत भेज रहे हैं कि वे संकेत राधा के पास पहुँचें और उनसे ये पता चलता है कि वे राधा को बुला रहे हैं, एकांत में मिलना चाहते हैं। हे श्यामा, यानी हे राधा, तुम तुम में अनुरुक्त होकर तुमसे मिलने के लिए श्री कृष्ण प्रत्येक पल बेचैन हो रहे हैं। इसलिए वे यमुना नदी के तट पर स्थित उपवन में दुखी होकर उसी ओर बार बार देख रहे हैं, जिस रास्ते से तुम्हारे आने की संभावना है। वे दही बेचने के लिए आती जाती प्रत्येक नारी से तुम्हारे बारे में पूछ रहे हैं। हे राधे, तुम मेरी ये छोटी सी बात सुन लो। तुम भी बुद्धिमान हो, कृष्ण भी चतुर सुमति हैं, अर्थात तुम दोनों ही एक समान बुद्धि वाले हो, इसलिए तुम दोनों का परस्पर प्रेम होना स्वाभाविक और उचित भी है। आगे विद्यापति कहते हैं कि दूती राधा से कहती है, हे सुंदरियों में श्रेष्ठ राधे, मेरी बात सुनो, तुम श्री कृष्ण की वंदना करो। यानी उन कहने का मतलब यह है कि तुम श्री कृष्ण के पास उस स्थान पर पहुंचो जहां श्री कृष्ण तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं और उनसे मिलो, ताकि उनकी, उनका दुख, उनकी प्रतीक्षा, उनकी प्रतीक्षा खत्म हो जाए और उनको सुख और आनंद मिले। इस प्रकार इस पद में कृष्ण के बेचैनी का चित्रण किया गया है। साहित्य में अधिकतर नायिकाओं की विरह व्यथा का चित्रण कवि क्या करते हैं।
विद्यापति ने इस पद में कृष्ण के बेचैनी का चित्रण किया है, जो कि बहुत कम जगह देखने को मिलता है। यहाँ नायिका जो है आलंबन रूप में है और नायक जो है आश्रय रूप में चित्रित हुआ है। तो इस पद की कुछ विशेष बातें हैं, वो एक बार ढंग से और देखें। ये पद कवि ने मंगलाचरण की तरह प्रयुक्त किया है। ये ग्रंथ के आरंभ में निर्देशात्मक मंगलाचरण यानी पदावली की रचना जब कवि ने की तो सबसे पहले क्रम में कवि ने इसी पद को रखा है, जिससे ये पता चलता है कि कवि ने राधा की स्तुति की है, राधा की वंदना की है। इसमें कवि ने अपने आराध्य अथवा आराध्या की वंदना के साथ ही काव्य के प्रतिपाद्य विषय का भी संकेत दे दिया है कि ये कवि यानी राधा की स्तुति करने का मतलब यही है कि कवि की जो पदावली है वो श्रृंगार रस की है और राधा और कृष्ण के प्रेम से परिपूर्ण रचना है। दूसरी बात यह है कि इस शब्द पद में जो शब्दों का चयन किया है वो बहुत ही भावानुकूल और श्रृंगार रस के अनुरूप है। अनुप्रास, पुनरुक्ति प्रकाश, परिंकर, पर्यायोक्त अलंकार प्रयुक्त हुए हैं और छंद की गेयता और यति गति बिल्कुल उचित है। इस छंद में कदम्बक तरु तरु तोरा गोरस बेचई इत्यादि में पाठांतर भी मिलता है, परंतु भावार्थ में यहाँ कोई अंतर नहीं होता है। और कवि की भाषा मैथिली है। देखिए आगे कवि <clears throat> क्या कहते हैं। दूसरा छंद लेता हूँ। सुनो रसिया अब न बजाऊ विपिन बंसिया, बेरी बेरी चरनारविंद गही, सदा रहब बनी दसिया, की छल हूँ कि होयब से नहीं जाने, वृथा होयत कुल हसिया। अनुभव ऐसा मदन भुजंगम, हृदय मोर गल डसिया। नंद नंदन तुअ शरण न त्यागब, बरु जग होय दुर्दसिया। विद्यापति कहे सुनु बनिता मनी, तोर मुख जीतल ससिया। धन्य धन्य तोर भाग ग्वारणी, हृदय हरि भजू हृदय उलसिया। इस पद के कुछ कठिन शब्दों को देखें, उनके बिना इसकी व्याख्या आप समझ नहीं पाएंगे। तो विपिन का अर्थ है वन, बंसिया का अर्थ बांसुरी, दसिया का तात्पर्य दासी से है। की छलहु क्या थी, की होयब क्या होऊँगी, मदन भुजंगम कामदेव रूपी सांप, दुर्दशिया अपयश या बदनामी, बनीता मनी रमणियों में श्रेष्ठ, जीतल यानी जीत लिया, ससिया यानी चंद्रमा को, गोवारणी ग्वालनी। तो इस प्रस, इसका प्रसंग इस प्रकार बनेगा कि ये प्रस्तुत पद्य पंक्तियाँ कवि विद्यापति द्वारा रचित पदावली से ली गई हैं। इन पदों में या इन पंक्तियों में विद्यापति ने नायिका अर्थात राधा श्री कृष्ण से बांसुरी न बजाने के लिए कह रही है। इससे कवि का भक्ति भाव व्यंजित हुआ है। राधा कृष्ण से कहती है कि वो और अधिक बांसुरी न बजाए, उससे उसकी हंसी उठती है, समाज में उसकी बदनामी होती है और वो कहती है कि मैं तो तुम्हारी हूँ हमेशा और तुम्हारी रहूँगी, फिर तुम मेरी बार बार बंसी बजा करके मेरा चैन क्यों छीनते हो। और यही भाव लेकर के ये पद प्रयुक्त हुआ है। देखिए क्या कहते हैं कवि। कवि के अनुसार नायिका राधा कहती है, हे रसिक, हे कृष्ण सुनो, अब वन में बांसुरी मत बजाओ। जो पहली लाइन है, सुन रसिया अब न बजाओ विपिन बंसिया, यानी हे रसिक, हे प्रिय, सुनो तुम मेरी बात गौर से सुनो कि अब इस उपवन में बांसुरी मत बजाओ। मैं सदा मैं सदा तुम्हारे चरण कमलों को पकड़कर तुम्हारी दासी बनी रहूँगी। मैं तुमसे प्रेम करने से पहले मैं क्या थी और तुमसे प्रेम करने के बाद क्या हो जाऊंगी, इस बात को मैं नहीं जानती, परंतु तुम मेरे प्रेम को सब पर प्रकट मत करो, क्योंकि प्रेम जो है वो प्रदर्शित करने की चीज़ नहीं है। प्रेम हृदय का भाव है। इससे व्यर्थ ही व्यर्थ में ही मेरे कुल की बदनामी होगी। मुझे तो ऐसा प्रतीत होता है कि कामदेव रूपी सर्प ने मेरे हृदय को डस लिया है। कहने का, राधा के कहने का भाव है कि मेरा हृदय यौवन से मदहोश हो रहा है। और आगे राधा कहती है, हे कृष्ण, चाहे संसार में मेरी कितनी ही बदनामी क्यों न हो, परंतु मैं कदापि तुम्हारे शरण का त्याग नहीं करूँगी, अर्थात तुमसे प्रेम करना नहीं छोड़ूंगी। आगे विद्यापति कहते हैं, हे रमणियों में श्रेष्ठ सुनो, तुम्हारे मुख ने तो चंद्रमा को जीत लिया है। हे ग्वालिनी, तुम्हारा भाग्य धन्य है, तुम उल्लासपूर्वक श्री कृष्ण का भजन करो और भक्ति करो। कवि ने दोनों चीज़ें यहाँ प्रकट की हैं, भक्ति भावना और श्रृंगार रस।
तो इस पद की कुछ विशेष बातें देखें। हरि भजु हृदय हुलसिया से कवि ने आध्यात्मिकता की ओर संकेत दिया है। पूरा पद श्रृंगार रस का था, परंतु कवि ने अंतिम पंक्तियों में भक्ति की का संकेत दे करके अपनी भक्ति भावना प्रकट कर दी है। और इन इस पूरे पद में अनुप्रास, रूपक और व्यतिरेक अलंकार प्रयुक्त हुए हैं। पद योजना छंद की गति और तुक बिल्कुल अनुरूप है। भाषा वही मैथिली। आगे कवि फिर तीसरे पद में क्या कहते हैं देखिएगा। विरह व्याकुल तरुवर पेखल नंद कुमार रे, नील नीरज नयन से सखी ठरही नीर अपार रे। पैखी मलयज पंक मृगमद तामरस घन सार रे, निज पानी पल्लव मुंदिलोचन धरनी पड़ू अम्ब सार रे, अम्ब असंभ भार रे। बही मंद सुगंध शीतल मंद मलय समीर रे, जनी प्रलय कालक प्रबल पावक दही सुन शरीर रे। अधिक बेपथु टूट पड़ी खिति मृसन मुक्ता माल रे, अनिल तरल तमाल तरुबर मुंच सुमनस जाल रे। मान मनि तजी सुदती चलो जही राय रसिक सुजान रे, सुखद श्रुति अति सरस दंडक कवि विद्यापति भान रे। कठिन शब्द देखें। बकुल का अर्थ मौलश्री का पेड़, पेखल का अर्थ देखा, नीरज का अर्थ कमल, संयम यानी से, मृगमद का कस्तूरी, तामरस का अर्थ कमल से, घनसार का अर्थ कपूर से, असंभार यानी बेसहारा, कालक का मतलब काल से है, पावक यानी आग, सुन यानी शून्य, बेपथु यानी कंपन, खिति यानी धरती, मृसन यानी चिकनी, अनिल का मतलब वायु, मुंच गिरना, मानमणि मान रूपी मणि, सुदती सुंदर दांतों वाली नायिका, श्रुति यानी सुनना, और दंड का अर्थ एक छंद का नाम विशेष है, एक छंद को बोलते हैं। तो अवतरण का जो प्रसंग है वो वही बनेगा जो पहले बना है, और इसको आप कह सकते हैं कि ये प्रस्तुत अवतरण जो है विद्यापति द्वारा रचित पदावली से लिया गया है, और राधा ने मान किया है जिसके कारण कृष्ण विरह व्याकुल हैं। दूती या जो राधा की सखी श्री कृष्ण की विरह दशा का वर्णन करते हुए राधा से राधा से मान छोड़ने के लिए और प्रियतम से मिलने के लिए आग्रह कर रही है। तो इसी प्रसंग में आगे क्या कहती है? नायक की जो दूती है, नायिका की सखी से जाकर कहती है, हे राधे, मैंने मौल श्री वृक्ष के नीचे श्री कृष्ण को विरह से व्याकुल देखा। हे सखी, उसके नीले कमल रूपी नेत्रों से जल की अपार धारा बह रही थी। वे चंदन, लेप, कस्तूरी, कमल और कपूर को देखकर तुम्हारी स्मृति आने से तथा अपनी विरह व्यथा बढ़ जाने से इतने व्याकुल हो रहे थे कि अपने ही कर कमलों पल, कब कर कमलों से अपने नेत्र बंद करके बेसहारा होकर पृथ्वी पर गिर रहे थे। जब मंद सुगंधित शीतल मलय वायु बहती तो उन्हें ऐसा प्रतीत होता है कि मानो प्रलयकालीन प्रबल प्रचंड आग उनके शून्य शरीर को जला रही है। उनके अत्यधिक कंपन के कारण उनके सुमोकल, सुकोमल, चमकदार मोतियों की माला टूटकर पृथ्वी पर गिर पड़ती है, जो ऐसा लगती है मानो वायु की चंचलता से तमाल वृक्ष फूलों का समूह टूट कर गिर रहा हो। इसलिए हे राधे, हे रमणी, तुम अपना मान रूपी मणि त्याग कर उस स्थान पर जाओ जहाँ तुम्हारे प्रियतम विरह व्यथा से संतप्त हैं। कवि विद्यापति कहते हैं कि यह दंडक छंद बहुत ही सरस है और सुनने वालों को बहुत ही सुखदायक है। इस प्रकार इस छंद में राधा को उसका मान त्याग करने के लिए कहा गया है। मान का तात्पर्य यह है कि जब नायिका अपने प्रियतम से किसी बात पर नाराज़ होती है तो वो सोचती है कि प्रियतम उसे आकर के मनाएगा, तभी वह उससे बात करेगी। तो यहाँ राधा ने मान किया और उसके वियोग में कृष्ण की जो दशा है बहुत ही ख़राब हो गई है। कृष्ण उसके विरह में व्याकुल हैं तो उनकी जो सखी है उससे ये स्थिति देखी नहीं गई और इसी कारण वो दूती जो है राधा के पास जाकर के राधा को मनाती है और राधा से मान का त्याग करने के लिए कहती है। इसी बात का वर्णन कविवर मैथिली कविवर विद्यापति ने इस छंद में किया है। और भाषा शैली की दृष्टि से अगर इस छंद को देखें तो हम कह सकते हैं कि नायक श्री कृष्ण के विरह का वर्णन परंपरागत हुआ है। राधा को यहाँ मानवती नायिका बताया है।
दंडक छंद में 27 या उससे अधिक वर्ण होते हैं। ये दंडक छंद है। इसमें वर्ण आवृत्ति से अनुप्रास, पानी पल्लव व मान मणि में रूपक अलंकार तथा संभावित वस्तु वर्णन होने से उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है और पूरे छंद में विप्रलंब श्रृंगार का चित्रण भावपूर्ण है। विप्रलंब श्रृंगार का तात्पर्य यह है कि वियोग श्रृंगार का सुंदर वर्णन जहाँ मिलता है, उसको विप्रलंब श्रृंगार भी कहा जाता है। इस प्रकार विद्यापति के छंदों की जो व्याख्या लेकर मैं आपके सम्मुख प्रस्तुत हुआ था, उन छंदों की व्याख्या आज इस वीडियो की समय सीमा को देखते हुए यहीं समाप्त करता हूँ। शेष अगले वीडियो में आगे के छंद लेकर के मैं आपके सम्मुख प्रस्तुत होऊंगा। इसी के साथ आगे आगे छंदों की व्याख्या देखने के लिए आप वीडियो की दूसरी श्रृंखला को देखें। आप सबको इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।